हेलो प्यारे बच्चों, यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम करेंगे कक्षा दसवीं गणित की प्रश्नावली 8.2। तो आइए शुरू करते हैं।
प्रश्न संख्या 1 का पहला पार्ट है साइन 60 डिग्री कोस 30 डिग्री जमा साइन 30 डिग्री कोस 60 डिग्री, इसका मान निकालना हमें। तो यहाँ पर हम मान रखेंगे, साइन 60 डिग्री का मान होता है वर्गमूल तीन बटे दो, कोस 30 डिग्री का मान होता है वर्गमूल तीन बटे दो जमा साइन 30 डिग्री, साइन 30 डिग्री का मान होता है एक बटा दो गुणा कोस 60 डिग्री, कोस 60 का मान होता है एक बटा दो। हमने यहाँ पर इनके मान रखे हैं, गुणा करेंगे वर्गमूल तीन गुणा वर्गमूल तीन तीन, दो गुणा दो चार, तीन जमा एक चार बटे चार एक, तो इसका आंसर हो जाएगा एक। बहुत ही सिंपल है, आपने सिर्फ इन मानों को याद करना पड़ेगा और इन मान को याद करने का सबसे आसान तरीका है सिर्फ आपको साइन के सभी मान याद करने पड़ेंगे। उसके बाद आप सभी मान को आराम से उस ट्रिक को फॉलो करके निकाल सकते हो। मेरे अगले वीडियो में आप उसको देख सकते हैं। सेकंड पार्ट है, तो बच्चों यहाँ पर हमें मान रखना है दो गुणा, अब टेंजेंट 45 का उसके रेस को हम लिख सकते हैं टेंजेंट 45 और इस पूरे का वर्ग, एक ही बात इसको हम इस तरह लिख सकते हैं। इसी प्रकार इसको लिख देंगे हम कोस 30 डिग्री और इसका वर्ग घटा, इसको लिख सकते हैं हम साइन 60 डिग्री और इसका वर्ग। इन दोनों में कोई अंतर नहीं, सेम है, एक जैसे हैं। ये आपकी सुविधा के लिए लिखा है मैंने यहाँ पर। अब इसके अंदर मान रखेंगे, टेंजेंट 45 का मान होता है एक, तो एक का वर्ग जमा कोस तीस का मान होता है वर्गमूल तीन बटे दो, इसका वर्ग घटा साइन साठ, साइन साठ का मान होता है वर्गमूल तीन बटे दो, इसका वर्ग। आगे हल करेंगे, दो गुणा एक का वर्ग एक जमा वर्गमूल तीन का वर्ग तीन, दो का वर्ग चार घटा वर्गमूल तीन का वर्ग तीन, दो का वर्ग चार, ये कट जाएगा आपस में, एक प्लस का एक माइनस का, दो गुणा एक दो, यही हमारा आंसर होगा। थर्ड पार्ट करते हैं, कोस 45 डिग्री बटे सिकेंट 30 डिग्री जमा कोसिकेंट 30 डिग्री, मान रखेंगे। कोस 45 का मान होता है एक बटा वर्गमूल दो बटे सिकेंट तीस, सिकेंट तीस का मान होता है दो बटा वर्गमूल तीन, ये कोस तीस का उल्टा हो जाएगा जमा। फिर हमारे पास है कोसिकेंट तीस, कोसिकेंट तीस उल्टा होता है साइन तीस का, साइन तीस का मान होता है एक बटा दो, तो कोसिकेंट तीस का मान हो जाएगा दो।
हल करेंगे इसको, एक बटा वर्गमूल दो बटे लघुत्तम लेंगे, लघुत्तम आएगा वर्गमूल तीन, दो जमा दो वर्गमूल तीन। चलो हल कर लेते हैं इसको। एक बटा वर्गमूल दो गुणा ऊपर आ जाएगा वर्गमूल तीन बटे दो जमा दो वर्गमूल तीन। आगे हल करेंगे इसको, ऊपर तो आएगा वर्गमूल तीन, नीचे वर्गमूल दो, इसमें हम कॉमन ले लेंगे दो, दो कॉमन लेंगे यहाँ पर, ये गुणा में है तो यहाँ बचेगा एक जमा वर्गमूल तीन, वर्गमूल तीन बटे, अब इस दो को तो बाहर रख लेंगे, वर्गमूल दो की गुणा कर देंगे अंदर वाले सभी से, एक जमा वर्गमूल तीन से, तो ये हमारे पास अंदर हो जाएगा वर्गमूल दो गुणा एक वर्गमूल दो जमा वर्गमूल दो गुणा वर्गमूल तीन वर्गमूल छः। अब नीचे वर्गमूल इसका परिमेयकरण कर देंगे, ऊपर नीचे वर्गमूल दो घटा वर्गमूल छः से गुणा, ऊपर नीचे वर्गमूल दो घटा वर्गमूल छः से गुणा करेंगे। ऊपर हमारे पास आएगा वर्गमूल तीन गुणा वर्गमूल दो घटा वर्गमूल छः, नीचे हो जाएगा दो हमारे पास पहले से पड़ा है एक, ए जमा बी और ए घटा बी का सूत्र, ए जमा बी ए घटा बी, ए का वर्ग वर्गमूल दो का वर्ग, ए का वर्ग घटा बी का वर्ग वर्गमूल छः का वर्ग, ये आ जाएगा हमारे पास। सूत्र लगाया हमने यहाँ पर, ए जमा बी गुणा ए घटा बी बराबर ए का वर्ग घटा बी का वर्ग। ऊपर हमारे पास होगा वर्गमूल छः घटा वर्गमूल अठारह, गुणा कर दिया हमने अंदर, बटे वर्गमूल दो का वर्ग दो घटा वर्गमूल छः का वर्ग छः, वर्गमूल छः घटा वर्गमूल अठारह बटे दो गुणा दो घटा छः घटा के चार। ऊपर हमारे पास है वर्गमूल छः घटा वर्गमूल अठारह को हम लिख सकते हैं नौ गुणा दो बटे नीचे है घटा के आठ।
ऊपर माइनस कॉमन लेंगे, ऊपर हो जाएगा नौ गुणा दो वर्गमूल घटा वर्गमूल छः बटे घटा, यहाँ पर भी घटा। ऊपर हमने माइनस कॉमन लिया है ताकि नीचे वाला माइनस कट जाए, ऊपर बचेगा ये माइनस से माइनस कट जाएगा, हमारे पास बचेगा नौ गुणा दो वर्गमूल घटा वर्गमूल छः बटे आठ। ये हमारे पास हो जाएगा नौ का वर्गमूल हो जाता है तीन, इसको बाहर निकाल लेंगे, तीन को अंदर वर्गमूल दो घटा वर्गमूल छः बटे आठ, ये हमारा आंसर होगा। यहाँ से हमने सिर्फ क्या किया है, दो को बाहर निकाल लिया, वर्गमूल दो से अंदर गुणा कर दी, फिर हर का परिमेयकरण कर दिया और ए जमा बी ए घटा बी बराबर ए स्क्वायर घटा बी स्क्वायर का सूत्र लगाया। यहाँ पर हमने आसानी से इसको हम निकाल सकते हैं। चौथा पार्ट है इसका, मान रखेंगे इसके अंदर हम साइन तीस का मान होता है एक बटा दो जमा टेंजेंट पैंतालीस का मान एक घटा कोसिकेंट साठ, कोसिकेंट साठ का मान होता है दो बटा वर्गमूल तीन, ये होता है साइन का उल्टा, साइन साठ होता है वर्गमूल तीन बटा दो, तो कोसिकेंट साठ हो जाएगा दो बटा वर्गमूल तीन बटे सिकेंट तीस, सिकेंट तीस होता है कोस तीस का उल्टा, कोस तीस हमारे पास होता है वर्गमूल तीन बटे दो, तो ये हो जाएगा दो बटा वर्गमूल तीन जमा कोस साठ एक बटा दो जमा कोट पैंतालीस, कोट पैंतालीस होता है टेंजेंट पैंतालीस का उल्टा, टेंजेंट पैंतालीस का मान होता है एक, तो ये भी हो जाएगा एक। आगे हल करते हैं, ऊपर लघुत्तम लेंगे हम, या पहले जोड़ लेते हैं इसको हम, एक बटा दो जमा एक, ये हो जाएगा हमारे पास तीन बटा दो घटा दो वर्गमूल दो बटे वर्गमूल तीन बटे दो बटे वर्गमूल तीन जमा एक बटा दो और एक तीन बटे दो हो जाएगा। अब लघुत्तम लेंगे ऊपर, लघुत्तम ऊपर आएगा दो वर्गमूल तीन, तीन वर्गमूल तीन घटा वर्गमूल तीन से भाग देंगे दो बचेगा, दो गुणा दो चार बटे नीचे लघुत्तम आएगा दो वर्गमूल तीन, वर्गमूल तीन से भाग देंगे दो, दो गुणा दो चार जमा दो से भाग देंगे वर्गमूल तीन बचेगा, तीन गुणा वर्गमूल तीन, दो वर्गमूल तीन से दो वर्गमूल तीन कट जाएगा, ऊपर बचेगा तीन वर्गमूल तीन घटा चार, नीचे है चार जमा तीन वर्गमूल तीन। अब हम इसके यहाँ पर हर का परिमेयकरण करेंगे, जैसे हमने पहले वाले प्रश्न में किया था। परिमेयकरण के लिए गुणा कर देंगे ऊपर चार घटा तीन वर्गमूल तीन से, और नीचे भी गुणा कर देंगे चार घटा तीन वर्गमूल तीन से। जो नीचे निशान होता है उसका उल्टा कर देते हैं, नीचे प्लस है तो ऊपर क्या हो जाएगा माइनस, नीचे माइनस है तो ऊपर हो जाएगा प्लस। ऊपर हमारे पास है तीन वर्गमूल तीन घटा चार गुणा चार घटा तीन वर्गमूल तीन बटे, नीचे सूत्र लगेगा ए जमा बी ए घटा बी, ए स्क्वायर घटा बी स्क्वायर, ए स्क्वायर यानी चार का स्क्वायर चार का वर्ग घटा बी का वर्ग, बी हमारे पास है तीन वर्गमूल तीन, इसका भी वर्ग ये आ जाएगा। ऊपर देखो अब हमारे पास ये दोनों संख्याएं हैं जो एक जैसी हैं, सिर्फ घटा का फर्क है। तीन वर्गमूल तीन घटा चार, ये है चार घटा तीन वर्गमूल तीन। यदि हम इनमें से किसी में से एक में से माइनस कॉमन ले लें तो ये दोनों क्या हो जाएंगी एक समान। तो हम क्या करते हैं, इसमें से हम घटा कॉमन ले लेते हैं पहले वाले में से। घटा कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा चार जमा का और तीन वर्गमूल तीन घटा का, आगे वाला ऐसे का ऐसा रहेगा, चार घटा सॉरी घटा है तीन वर्गमूल तीन बटे चार का वर्ग सोलह घटा तीन का वर्ग नौ गुणा वर्गमूल तीन का वर्ग तीन, यह आ जाएगा। अब ऊपर देखें हमारे पास ये दोनों संख्याएं एक जैसी होगी, चार घटा तीन वर्गमूल तीन, चार घटा तीन वर्गमूल तीन। इसको हम लिख सकते हैं घटा बाहर आएगा चार घटा तीन वर्गमूल तीन का वर्ग, क्योंकि दोनों संख्याएं बिल्कुल एक जैसी हैं माइनस को लेने के बाद। नीचे आएगा सोलह घटा सत्ताईस, ऊपर सूत्र बन जाएगा ए घटा बी का वर्ग, ए घटा बी का वर्ग, ए घटा बी का वर्ग होता है ए का वर्ग जमा बी का वर्ग घटा दो ए बी। सूत्र लगाएंगे, ए का वर्ग चार का वर्ग सोलह जमा बी का वर्ग तीन वर्गमूल तीन का वर्ग घटा दो गुणा ए, ए है चार और बी है हमारे पास तीन वर्गमूल तीन, बाहर है माइनस।
बाहर निशान है माइनस का, बटे सोलह घटा सत्ताईस बचेगा घटा के ग्यारह, घटा से घटा कट जाएगा। ये हमारे पास आ जाएगा सोलह जमा तीन का वर्ग नौ, वर्गमूल तीन का वर्ग तीन घटा दो गुणा चार आठ, आठ गुणा तीन चौबीस वर्गमूल तीन बटे होगा ग्यारह, माइनस से माइनस वो काट दिया हमने। सोलह जमा नौ तिया सत्ताईस घटा चौबीस वर्गमूल तीन बटे ग्यारह, सोलह जमा सत्ताईस ये हमारे पास हो जाएगा तैतालीस घटा चौबीस वर्गमूल तीन बटे ग्यारह, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। पांचवा भाग है इस प्रश्न का, पाँच कोस साठ का वर्ग जमा चार सेकेंट तीस का वर्ग घटा टेंजेंट पैंतालीस का वर्ग बटे साइन तीस का वर्ग जमा कोस तीस का वर्ग, कोस साठ डिग्री इसका वर्ग जमा चार सेकेंट तीस डिग्री वर्ग घटा टेंजेंट पैंतालीस डिग्री वर्ग। ये आपको समझाने के लिए बस साइन तीस डिग्री का वर्ग जमा कोस तीस डिग्री वर्ग। अब इसके अंदर हम मान रखेंगे पाँच गुणा कोस साठ का मान होता है एक बटा दो इसका वर्ग, चार सिकेंट तीस, सिकेंट तीस होता है कोस तीस का उल्टा, कोस तीस हमारे पास है वर्गमूल तीन बटा दो, तो सिकेंट तीस हो जाएगा दो बटा वर्गमूल तीन वर्ग घटा टेंजेंट पैंतालीस होता है एक, एक का वर्ग बटे साइन तीस, साइन तीस का मान होता है एक बटा दो वर्ग जमा कोस तीस का मान होता है वर्गमूल तीन बटा दो इसका वर्ग। अब बच्चों यहाँ पर इस सीधे इसको पूरे को जो नीचे दे रखा है साइन स्क्वायर तीस डिग्री जमा कोस स्क्वायर तीस डिग्री, इसको आप सीधा एक भी लिख सकते हैं, क्योंकि आठ पॉइंट दो के बाद आगे जो प्रश्नावली आएगी उसमें ये सूत्र दिए हुए हैं कि साइन स्क्वायर थीटा या ए जो भी है प्लस कोस स्क्वेयर थीटा बराबर होता है एक के। ये सूत्र है आगे, आप इस प्रश्नावली के बाद आगे पढ़ेंगे आप तो उसका यूज आप यहाँ पर कर सकते हैं। Sine square theta plus cos square theta बराबर होता है एक। तो यहाँ पर साइन स्क्वेयर थीटा दोनों एंगल क्या हैं, समान हैं। साइन स्क्वेयर तीस डिग्री जमा कोस स्क्वेयर तीस डिग्री, तो इसको सीधा हम एक भी लिख सकते हैं या अलग अलग मान रख के हल करेंगे तो भी एक ही आएगा। इसको हल करेंगे, पाँच गुणा एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार जमा चार गुणा दो का वर्ग चार वर्गमूल तीन का वर्ग तीन घटा एक का वर्ग एक बटे एक बटा दो का वर्ग एक बटे चार जमा वर्गमूल तीन का वर्ग तीन, दो का वर्ग चार, पाँच गुणा एक बटा चार, पाँच बटा चार जमा चार गुणा चार बटे तीन, सोलह बटे तीन घटा एक, नीचे आएगा एक बटा चार जमा तीन बटा चार, लघुत्तम लेंगे इसका चार, एक जमा तीन, ऊपर भी लघुत्तम ले लेते हैं हम, ऊपर लघुत्तम आ जाएगा हमारा बारह, पंद्रह जमा चौंसठ घटा बारह, नीचे था चार बटे चार, ये हो जाएगा, ऊपर बचेगा हमारे पास पंद्रह जमा चौंसठ, ये हो जाएगा उनासी घटा बारह, ये हमारे पास बचेगा सड़सठ बटे बारह और नीचे है चार बटे चार एक। देखो इसका मान एक ही आ गया ना, मैंने बताया था कि इसका पूरे का मान साइन स्क्वायर थीटा जमा कोस स्क्वायर थीटा होता है एक, तो हल करने के बाद हमारे पास ये एक ही आया है, तो आप इसको सीधा भी लिख सकते हैं सड़सठ बटे बारह, यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो बच्चों बहुत सिंपल है, सिर्फ आपने इन सभी के मान याद होने चाहिए। अगर आपको ये सभी मान याद हैं तो आप किसी भी सवाल को बड़ी आसानी से कर सकते हैं।